Mi 11 Lite versus Infinix Note 10 versus Realme Narzo 30 comparison. तो आज मैं इस तीनों भी डिवाइसेस का एक Comparison टॉपिक कवर करने वाला हूँ। चेक करते हैं कि तीनों डिवाइसेस कौन-कौन से फीचर्स के मामले में, लुक वाइज में, परफॉर्मेंस वाइज में, डिज़ाइन वाइज में, डिस्प्ले साइज़ में, कैमरा साइज़ में किसको बीट करती है। I mean Comparison तो बनता ही है बिकॉज तीनों डिवाइसेस ये एक तरीके से बजट सेगमेंट स्मार्टफोन्स की लिस्ट में आते हैं एंड तीनों भी डिवाइसेस अपने अपने प्राइस रेंज के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। तो फर्स्ट मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर जो फर्स्ट चीज़ है ये Mi 11 Lite है Xiaomi की तरफ से, सेकंड है Infinix Note 10 and third है Realme Narzo 30 4G। तो यहाँ पर ये तीनों भी डिवाइसेस की जो फर्स्ट चीज़ मैं यहाँ पर नोटिस करूँगा वो है इसका डिस्प्ले। तो फर्स्ट Xiaomi Mi 11 Lite में जो डिस्प्ले आता है वो है 6.55 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले, वो भी एमोलेड डिस्प्ले आता है। सेकंड Infinix Note 10 में जो डिस्प्ले आता है इट्स 6.95 इंच का IPS display with full HD resolution के साथ में। एंड थर्ड नंबर पर आता है Realme Narzo 30 4G, इसमें जो डिस्प्ले आता है 6.5 इंच का LCD display आता है। और ये तीनों भी devices Mi 11 Lite, Infinix Note 10 और Realme Narzo 30 4G तीनों भी डिवाइसेस फुल HD है विद हाईएस्ट रेजोल्यूशन। लेकिन डिस्प्ले साइज़ के मामले में जो बेस्ट है वो है Infinix Note 10। मैं बात कर रहा हूँ साइज़ की। यहाँ पर Infinix Note 10 में आपको ह्यूज डिस्प्ले मिलता है, इट्स अराउंड 6.95 यानी कि एग्जैक्ट अराउंड कहो तो 7 इंच का डिस्प्ले मिलता है। Infinix Note 10 में यहाँ पर आप अगर आप ऐसे पर्सन आपको मूवीज़ देखना पसंद है, वीडियोस वॉच करना पसंद है, गेमिंग खेलना पसंद है, तो ये तीनों भी चीज़ों में डिस्प्ले जितना ज़्यादा बड़ा होता है उतना ज़्यादा हमारा जो देखने का व्यूइंग एक्सपीरियंस है, यूजिंग एक्सपीरियंस वो हमारा ज़्यादा होता है। तो अगर आप ऐसे पर्सन हैं जो आपका नॉर्मल यूसेज है, आपको वीडियोस, गेमिंग, मूवीज़ वॉच करना पसंद है, तो विदाउट एनी डाउट आप Infinix Note 10 के लिए जा सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं अगर आपके लिए थोड़ा बहुत ज़्यादा बड़ा आपको स्मार्टफोन नहीं चाहिए, आप उसको एकदम नॉर्मल जज के हिसाब से चाहिए, नॉर्मल जजमेंट चाहिए आपको बस, तो ऐसे में आप ये दोनों डिवाइसेस के लिए जा सकते हैं। अब उसके बाद भी बारी आता है डिज़ाइन में। डिस्प्ले के साथ साथ सबसे मेन चीज़ आता है वो है डिज़ाइन। अब ऐसे कई सारे यूज़र्स होते हैं जिनके लिए परफॉर्मेंस इतना मैटर नहीं करता, लेकिन डिज़ाइन बहुत मैटर करता है बिकॉज वो आप पर्सनैलिटी को इन्हांस करता है।
तो डिज़ाइन वाइज के हिसाब से अगर आप कोई डिवाइस आप सर्च कर रहे हैं बजट सेगमेंट में, then you can go for the Xiaomi Mi 11 Lite। अब इसके पीछे रीज़न ये है बिकॉज ये जो डिवाइस है, पहली बात इसका ऑलमोस्ट जो लुक है, मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूँ इस डिवाइस को लेकर, वो है कि इसका ऑलमोस्ट जो थोड़ा बहुत लुक है वो आईफोन की तरह दिखता है। इसका जो बैक साइड का लुक है, बस इसका जो लोगो है, इस लोगो को अगर आप छुपा दो तो कोई भी अगर पर्सन देखेगा फर्स्ट इंप्रेशन में तो उसे ये लगेगा कि ये एक आईफोन है। अब नज़दीक आने के बाद जो लोगो देख लेगा तो पता चल जाएगा, बट फर्स्ट इंप्रेशन ऐसे लगता है कि आईफोन है। साथ ही साथ जो कैमरा का लुक यहाँ पे मिलता है इट्स कम्प्लीटली अट्रैक्टिव। अब उसके बाद जो सेकंड नंबर आता है डिज़ाइन वाइज में, वो Realme Narzo 30 आता है। अब यहाँ पर भले इसका डिस्प्ले साइज छोटा है, लेकिन डिज़ाइन वाइज में Mi 11 Lite के बाद जो सेकंड स्मार्टफोन आता है वो है Realme Narzo 30। इसमें यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में रेसिंग कलर का लाइन दिया गया, जिसकी वजह से Realme Narzo 30 ये अट्रैक्टिव लगता है। अब उसके बाद वाला जो पोर्शन है नॉर्मल है, it's enough, but second number पे ये है और थर्ड नंबर पर फिर यही Infinix Note 10 आता है। Infinix Note में भी डिज़ाइन है, लेकिन वो इतना ज़रा अट्रैक्टिव नहीं है और ना ही इतना ज़्यादा शाइनिंग है। यहाँ पर बीच में एक कट का लाइन दिया गया, ऊपर का जो पोर्शन है वो थोड़ा बॉर्डर शेप डार्क दिखता है और जो नीचे का जो पोर्शन है वो थोड़ा शाइनी दिखता है और थोड़ा लाइट वेटेड में दिखता है। लेकिन डिस्प्ले साइज के मामले में Infinix Note 10 बेटर है as compare to both device. Design wise में ये दोनों डिवाइसेस बेटर है as compare to Infinix Note 10। That's it. So जो सेकंड फीचर्स है तीनों भी डिवाइस को Comparison में वो है कैमरास। अब यहाँ पर तीनों भी डिवाइसेस में जो फ्रंट के कैमरास है Mi 11 Lite, Infinix Note 10 and Realme Narzo 30, तीनों में ही 16, ये जो डिवाइस, तीनों डिवाइसेस में जो फ्रंट के कैमरास है वो 16 मेगापिक्सल के। Mi 11 Lite में जो फ्रंट का कैमरा है 16 मेगापिक्सल, Infinix Note 10 का भी फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल एंड Realme Narzo 30 का भी जो फ्रंट कैमरा है वो है 16 मेगापिक्सल। अब यहाँ पर मोस्टली केसेस में एक और चीज़ का प्रॉब्लम आता है, वो जो Mi 11 Lite में आपको मिल जाता है वो है नॉच का एरिया हाइड करने का। यहाँ पर फुल हमें स्क्रीन तो मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको मिडल लेफ्ट साइड में या मिडल में ये आपको नॉच देखने को मिलता है। तो Mi 11 Lite में आपको एक फीचर मिल जाता है जिससे कि आप इस फ्रंट के कैमरा की जो नॉच है इसको आप हाइड कर सकते हैं, लेकिन इस M Infinix Note 10 और Realme Narzo 30 में ये फीचर आपको नहीं मिलता है जिसके थ्रू कि आप अपने नॉच के एरिया को हाइड कर सकें। तो इसके लिए आपको एक इनडायरेक्टली तरीका अप्लाई करना होगा, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा जिससे कि नॉच का एरिया हाइड हो जाए। लेकिन इस Mi 11 Lite में आपको फीचर मिल जाता है। तो अगर आपको लेट्स एग्जांपल इस Mi 11 Lite में नॉच का एरिया हाइड करना है तो डायरेक्टली जाना है सेटिंग्स में, देन डिस्प्ले में। डिस्प्ले में एक ऑप्शन मिलेगा कंट्रोल सेंटर्स का, इस पर टैप करना है एंड देन उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर हाइड नॉच का। जैसे मैं इस पर टैप करूँ एंड उसके बाद यहाँ पर ये ऑप्शन चूज़ करूँ तो ये जो नॉच का एरिया है ये पूरी तरीके से हाइड हो जाएगा। So let me show you.
तो यहाँ पर अभी जब मैं जैसे मैं टैप करूँ तो ये पोर्शन हाइड हो जाएगा, as you can see that. तो ये जो फीचर है ये Mi 11 Lite में मिलता है, लेकिन ये दोनों डिवाइसेस में आपको नहीं मिलता है। तो लेट्स ये कुछ नॉर्मल से बात है जो मुझे कहना था। अब उसके बाद बात करते हैं बैक कैमरास की। तो कैमरा के मामले में यहाँ पर Xiaomi Mi 11 Lite का कैमरा मुझे ज़्यादा बेटर लगता है, बिकॉज मैंने तीनों भी स्मार्टफोन्स के कैमरा के साथ में अपना टाइम स्पेंड किया है। ऑलमोस्ट 15 से 16 घंटे हर एक स्मार्टफोन के पीछे मैं स्पेंड करता था सिर्फ कैमरा टेस्टिंग के लिए। तो मुझे जो ज़्यादा बेटर कैमरा का परफॉर्मेंस लगा वो Mi 11 Lite का लगा। अब यहाँ पर कैमरास देखते हैं। पहला तो ये कि Mi 11 Lite में जो कैमरा आता है वो है 64 मेगापिक्सल का फर्स्ट वन पे। सेकंड वाला जो कैमरा है 8 मेगापिक्सल और थर्ड जो कैमरा है it's 5 megapixel. Infinix Note 10 में जो कैमरा आता है 48 मेगापिक्सल का एंड जो नीचे के दो कैमरास है टू टू मेगापिक्सल्स के हैं। और इसके अलावा Realme Narzo 30 में भी 48 मेगापिक्सल का कैमरा है और टू टू मेगापिक्सल के नीचे के दो दो कैमरास हैं। और तो कैमरा के क्वालिटी के हिसाब से मुझे Mi 11 Lite ज़्यादा बेटर लगता है as compare to this both device. And उसके अलावा यहाँ पर और भी चीज़ें जो कैमरा टेस्टिंग में Mi 11 Lite में आपको ज़्यादा ऑटो बेटर ऑटो फोकस मिलेगा, पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा बेटर मिलेगा और मोस्टली केसेस में जो ब्लर का ऑप्शन होता है वो बहुत ही कम दिखेगा। लेकिन portrait mode, picture quality mode and camera के मामले में Mi 11 Lite better है और ये आपको बेटर रिजल्ट देगा। I like this smartphone very much, specially in camera quality. So जो थर्ड चीज़ है वो है रैम का। तो ये तीनों भी डिवाइसेस में सिक्स सिक्स जी बी के रैम है। Mi 11 Lite में भी सिक्स जी बी का रैम है, Infinix Note 10 में भी सिक्स जी बी का रैम है एंड Realme Narzo 30 में भी सिक्स जी बी का रैम है। और ये तीनों भी डिवाइसेस के अलग अलग वेरिएंट्स अवेलेबल हैं। Mi 11 Lite का एक और वेरिएंट आता है जिसमें एट जी बी का रैम होता है और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज है। Infinix Note 10 का एक और वेरिएंट आता है which is Infinix Note 10 Pro, जिसमें एट जी बी का रैम है और इंटरनल इंटरनल जो स्टोरेज है वो भी to fifty six G B मिलता है। Realme Narzo 30 का भी एक और वेरिएंट है जिसमें आपको सेम वेरिएंट यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन प्राइस रेंज के हिसाब से जो मुझे सबसे बेस्ट लगता है वो Infinix Note 10 है, बिकॉज जो चीज़ ये दोनों स्मार्टफोन्स में ज़्यादा प्राइस में मिल रही है वही चीज़ Infinix Note 10 में कम प्राइस में मिलता है। अब इसके पीछे ये, ये पहली बार ही नहीं है, इन्फिनिक्स के जितने भी सारे स्मार्टफोन्स इन्फिनिक्स लॉन्च करता है वो अफोर्डेबल होते हैं, बजट सेगमेंट में ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करता है Infinix Note 10। अब इसके पीछे रीज़न ये भी हो सकता है बिकॉज ये कंपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी यूज़ कर रही है, या तो अब ये कंपनी स्टार्टअप है इसलिए कम कम प्राइस में ज़्यादा ज़्यादा better performance, feature and look वाले स्मार्टफोन लॉन्च करती है। अभी यहाँ पर लेकिन कम प्राइस में जो फीचर्स इस स्मार्टफोन्स में मिल रहा है वही फीचर आपको ये बारह बारह हज़ार के स्मार्टफोन मिलता है। जैसे कि ये Infinix Note 10 का जो प्राइस है it's twelve thousand rupees, इसमें सिक्स जी बी का रैम और one twenty eight G B का स्टोरेज है। सेम ये जो Mi 11 Lite है इसका प्राइस है ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ और इसमें भी सिक्स जी बी का RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है। एंड उसके बाद Realme Narzo 30, इसमें भी सिक्स जी बी का रैम है, one twenty eight G B का स्टोरेज है, लेकिन इसका जो प्राइस है it's around fifteen thousand rupees के नियर बाय में। तो जो चीज़ें स्मार्टफोन्स में ज़्यादा प्राइस में मिल रही है उसी वही सेम चीज़ इस Infinix Note 10 में कम प्राइस में मिलता है, लेकिन डिज़ाइन वाइज परफॉर्मेंस वाइज भी मैटर करता है, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अब बात करते हैं प्रोसेसर की। तो ज़्यादा better processor without any doubt मैं कहूँगा कि Mi 11 Lite का ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस है as compare to this both device. Qualcomm Snapdragon seven thirty two G, M I ये जो Infinix Note 10 है इसमें इसमें MediaTek का Helio जी एटी फाइव का प्रोसेसर है एंड इस Realme Narzo 30 में जी नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर है, लेकिन इसमें Qualcomm Snapdragon seven thirty two G है। तो तीनों ही स्मार्टफोन्स में जो प्रोसेसर मिलते हैं वो अलग-अलग प्राइस प्राइस टैग के हिसाब से मिलता है, लेकिन जो ज़्यादा रिस्पॉन्सिव और क्विक परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर वो है M I 11 Lite का। इसमें आपको ज़्यादा बेटर क्लॉक स्पीड मिलता है, जिससे कि एप्लीकेशन का जो रिस्पॉन्सिव टाइम है वो ज़्यादा क्विक होता है as compare to with this both device. लेकिन ऐसा नहीं कि इस इन ये दोनों डिवाइसेस में जो प्रोसेसर वो बैड है, काफ़ी अच्छे प्रोसेसर है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप अपने स्मार्टफोन में क्या-क्या चीज़ों को स्टोर करते हैं, because ये कम्प्लीटली उसी पर ही डिपेंड करता है। अब बात करते हैं चार्जिंग की। तो चार्जिंग के मामले में पहली बात तो Mi 11 Lite में जो चार्जर आता है इससे 33 वॉट का चार्जर, Infinix Note 10 में जो चार्जर आता है 18 वॉट का charger and Realme Narzo 30 4G में जो चार्जर आता है इट्स 30 वॉट का चार्जर। तो चार्जिंग स्पीड के मामले में Mi 11 Lite ज़्यादा बेटर है as compare to this both device. Mi 11 Lite का 33 वॉट का चार्जर ए, एक घंटे के अंदर अंदर विद इन वन आवर, यानी कि मैंने इसको टेस्टेड किया है, नियरली 55 मिनट्स में इसने मेरे पूरे Mi 11 Lite को चार्ज हो गया था मेरा 55 मिनट्स, जब मैंने फर्स्ट टाइम इसे चार्जिंग पे सेट किया था। एंड then उसके बाद Infinix Note 10 से अगर आप डिवाइस को चार्ज करेंगे 18 वॉट है, तो इसमें ये डिवाइस टू आवर्स ईजिली कंज्यूम कर लेगा ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज होने के लिए। और Realme Narzo 30 में 30 वॉट का चार्जर है, तो ये नियरली एक घंटा या additional one hour ten minutes exact consume कर लेगा अप्रॉक्सीमेटली नियर बाय।
Zero to hundred percent charge होने के लिए। अब डिपेंड करता है कि आप स्मार्टफोन में क्या स्टोर करके रखते हैं। अब because जितना ज़्यादा एप्लीकेशन, जितने ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस वाले एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे, उतना ज़्यादा रैम प्रोसेसर कंज्यूम होगा, उतना ओवरऑल पावर कंजम्पशन होगा, देन उसके बाद चार्जिंग का स्पीड उस पर ही डिपेंड करता है। अगर आप मोबाइल को स्विच ऑन मोड में चार्ज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है चार्जिंग में स्पीड आपको लो देखने मिलेगा, लेकिन अगर आप मोबाइल को स्विच ऑफ करके चार्ज करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ज़्यादा बेटर तरीके से आपका स्मार्टफोन फास्टली चार्ज होगा। तो ये तीनों स्मार्टफोन्स के रिलेटेड मैंने चार्जिंग तो चार्जिंग स्पीड टेस्ट का टॉपिक मैंने ऑलरेडी कवर किया, you can check it out in my video section. So Mi 11 Lite में जो बैटरी है 4250 मिलियन पावर एंड, uh, इसके बाद यहाँ पर Infinix Note 10 में जो बैटरी है इट्स 5000 एम एच का power and Realme Narzo 30 में चार्ज जो बैटरी है 5000 एम एच का। लेकिन भले ये दोनों स्मार्टफोन में बैटरीज ज़्यादा है फाइव फाइव थाउजेंड, लेकिन ज़्यादा बेटर जो परफॉर्मेंस है बैटरी का बैकअप वो Infinix Note 10 में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। भले ये दोनों स्मार्टफोन्स में फाइव फाइव थाउजेंड है, लेकिन ज़्यादा बेटर Infinix Note 10 में देखने को। और Mi 11 Lite में तो चार आपका बैकअप इतना ज़्यादा बेटर नहीं रहेगा। मैंने कंटिन्यूसली इसे यूज़ किया था, यानी कि इसमें मैं कंटिन्यूसली नॉन स्टॉप मैंने इसमें गेम प्ले किया है फ्री फायर का, तो मुझे अराउंड इसमें 8 घंटे का बैकअप मिला था, अरे नियरली। और Infinix Note 10 में जब मैंने अपना कंटिन्यूसली फ्री फायर का गेम प्ले किया था तो मुझे 11 घंटे का इसमें बैकअप मिल गया था बैटरी का। और Realme Narzo 30 में मुझे 9 घंटे का बैकअप मिल गया था। तो सबसे कम बैकअप मुझे इसमें मिला Mi 11 Lite में, because इसमें बैटरी कम आता है, four thousand two hundred fifty, fifty का इसका बैटरी आता है, दैट्स इट। मेरे हिसाब से जो अगर मैं कहूँ मेरा ओपिनियन कि मुझे तीनों स्मार्टफोन्स में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद है वो है Infinix Note 10। अब इसमें ये डिपेंड करता है बिकॉज मेरी जो नीड है, मेरी रिक्वायरमेंट है, जो मुझे स्मार्टफोन्स में ज़्यादा अच्छा लगता है वो डिस्प्ले साइज़ मैटर करता है मेरे लिए। द रीज़न इज़ बिकॉज मेरे पास जितने भी सारे स्मार्टफोन्स हैं, 7 से 8 स्मार्टफोन्स नियरली सिर्फ ओनली इन्फिनिक्स के ही स्मार्टफोन्स हैं। शाओमी के, रियलमी के स्मार्टफोन्स मेरे पास 2-4 ही हो गए, लेकिन ज़्यादा स्मार्टफोन्स टोटल मेरे पास नियरली कहो तो मेरे पास 8, ओनली 8 स्मार्टफोन्स इन्फिनिक्स के हैं। बाकी के 2-3 तीन स्मार्टफोन्स इस रियलमी के और ओप्पो वीवो के स्मार्टफोन्स हैं। लेकिन ज़्यादा मैं अपना टाइम जो मेरा प्राइमरी स्मार्टफोन है एज अ यूज़ करता हूँ वो मैं इन्फिनिक्स का यूज़ करता हूँ, जिसमें से अभी ये डिवाइस इसको मैं ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ बिकॉज मेरे लिए डिस्प्ले मैटर करता है। और मुझे ये ज़्यादा पसंद है इन्फिनिक्स, और कम प्राइस में मुझे बेटर परफॉर्मेंस जो मेरे नीड एंड रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग मुझे ये स्मार्टफोन्स में मिल जाता है, तो मैं अदर ब्रांड के ऊपर ज़्यादा जाता नहीं हूँ। That's is all about. But किसके लिए डिस्प्ले मैटर करता है, तो किसके लिए परफॉर्मेंस मैटर करता है, तो किसी के लिए डिज़ाइन मैटर करता है। तो मेरे लिए जो मैटर करता है वो डिस्प्ले मैटर करता है। परफॉर्म, परफॉर्म मतलब डिस्प्ले के बाद सेकंड परफॉर्मेंस मैटर करता है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी मैं डिस्प्ले को देता हूँ बिकॉज मैं I love to watch movie, I love to watch videos and everything all, and specially for gaming experience. तो Infinix Note 10 में मुझे गेमिंग का अच्छा खासा रिजल्ट मिल जाता है, जिसकी वजह से मैं स्मार्टफोन को यूज़ करता हूँ। सो दैट्स द रीज़न. तो अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार के नियर बाई में है और पंद्रह हज़ार के रेंज में आप एक अच्छा खासा स्मार्टफोन सर्च कर रहे हैं तो विदाउट एनी डाउट आप Infinix Note 10 के लिए जा सकते हैं, बिकॉज इसमें डिस्प्ले साइज भी बेटर मिलता है, परफॉर्मेंस भी बेटर मिलता है और पहली बात थोड़ा अट्रैक्टिव मिल जाता है। It's kind of very worth it. But आपके लिए डिज़ाइन मैटर करता है तो ऑब्वियस सी बात है आप एम आई के लिए जा सकते हो। लेकिन एक बात का प्रॉब्लम ये है कि ये एम आई, एम आई के Xiaomi के स्मार्टफोन्स और Realme के स्मार्टफोन्स के आप, आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल मिलेंगे, लेकिन Infinix Note 10 ये Infinix के जो स्मार्टफोन्स है वो आपको ऑफलाइन स्टोर्स पर अवेलेबल नहीं मिलेंगे। कुछ ही स्टोर्स है जहाँ पर आपको मिलेगा, लेकिन मोस्टली केसेस में इन्फिनिक्स आपको ऑफलाइन दुकानों पे शायद ही अवेलेबल नहीं मिलेगा। ये सिर्फ आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ही मिल सकता है, लेकिन स्टोर्स आपको मिल जाएंगे, इन्फिनिक्स के सेंटर्स एवरीवेयर मिल जाएंगे। So don't worry about this. तो अभी यहाँ पर तीनों स्मार्टफोन्स के थोड़ा साउंड भी चेक कर लेते हैं कि तीनों स्मार्टफोन्स में एज अ Comparison के बेसिस में तीनों स्मार्टफोन्स में किसका साउंड क्वालिटी बेटर मिलता है। तो इसके लिए मैं तीनों ही स्मार्टफोन्स में एन सी एस के सॉन्ग को प्ले करूंगा एंड चेक करते हैं कि साउंड किसका ज़्यादा बेटर आता है। सो, तीनों में मैंने साउंड को एन सी एस के सॉन्ग को ओपन करके रखा है एंड तीनों में ही मैं ऑलमोस्ट सेम ही सॉन्ग को प्ले करूंगा, ये फर्स्ट वाले को। तो देखते हैं कि किसका साउंड बेटर मिलता है। तो ये है Mi 11 Lite, Infinix Note 10 and Realme Narzo. तो सब सबसे पहले Mi 11 Lite. So now let's check with the Infinix Note 10. Now the time for Realme Narzo.
सो, साउंड के मामले में जो ज़्यादा मुझे बेटर लगा, पहली बात तो यहाँ पर मुझे Mi 11 Lite का जो साउंड है वो मुझे ज़्यादा बेटर लगा as compare to Infinix Note 10 and Realme Narzo. Second number पर Infinix Note 10 का साउंड ज़्यादा बेटर है as compare to Realme Narzo. तो इसमें ये दोनों यानी कि फर्स्ट नंबर पर है Mi 11 Lite, second है Infinix Note 10 and Realme Narzo है थर्ड नंबर पर। इसका साउंड मुझे कम, कम लगा Infinix Note 10 के कंपेयर में। तो यहाँ पर जो वीडियो क्वालिटी के मामले में ज़्यादा जो पिक्चर क्वालिटी मिलता है वो मिलता है Mi 11 Lite में। एज you can see यहाँ पर ज़्यादा बेटर पिक्चर क्वालिटी जो है वो Mi 11 Lite का है। Then second number पर है इस Infinix Note 10 का और थर्ड नंबर पर है Realme Narzo 30 का। बट ज़्यादा जो शाइनिंग लुक लग रहा है वो वीडियो क्वालिटी के मामले में Mi 11 Lite का मिलता है, because obvious सी बात है ये इसमें वैसा परफॉर्मेंस है ही है। अब यहाँ पर जो रेजुलेशन है, रेजुलेशन के मामले में सबसे जो पुअर है दोनों के कंपेयर में वो Infinix Note 10 है। Mi 11 Lite में हाईएस्ट रेजुलेशन जो है it's around 2001, as you can see 21 by 60 F P S and then उसके बाद Realme Narzo 30 में है सेम ऑप्शन मिलता है हाईएस्ट रेजुलेशन का 2160 पिक्सल्स एंड then उसके बाद लेकिन Infinix Note 10 में जो पिक्चर क्वालिटी मिलता है वो मैक्स टू मैक्स मिलता है 1440 pixels as you can see. तो पिक्चर क्वालिटी के मामले में जो है ज़्यादातर एक तरीके से रेजुलेशन आपको इस Infinix Note 10 में कम मिलता है। सो, अभी यहाँ पर कंफ्यूजन है कि तीनों में से कौन सा स्मार्टफोन्स आपके लिए यूज़फुल होगा। टू बी ऑनेस्ट, अगर आपके लिए लुक मैटर करता है, डिज़ाइन मैटर करता है, परफॉर्मेंस मैटर करता है, तो ऐसे में आप Mi 11 Lite के लिए जा सकते हो। Then उसके बाद जो सेकंड, अगर आप लेकिन इसका प्राइस ज़्यादा है, आपका बजट कम है, तो सेकंड ऑप्शन है आप Realme Narzo 30 के लिए जा सकते हैं, because performance, look, design के मामले में Mi 11 Lite ज़्यादा बेटर है, लेकिन इसका प्राइस ज़्यादा है, 22,000 रुपीज़ है। लेकिन आपको सेम वैसे ही परफॉर्मेंस अगर कुछ अदर स्मार्टफोन में चाहिए then you can go for Realme Narzo 30, because इसमें भी परफॉर्मेंस बेटर है, प्रोसेसर बेटर है, लुक बेटर है, डिज़ाइन भी इसका बेटर है। और पहली बात तो सबसे बेहतर दोनों डिवाइस ऑलमोस्ट सेम प्राइस के हैं, आ, लेकिन ये इस पहले नंबर पे ये अट्रैक्टिव लगता है, सेकंड नंबर पे ये अट्रैक्टिव लगता है। लेकिन आपके लिए अगर डिस्प्ले साइज़ मैटर करता है, परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक मैटर करता है, then you can go for a Infinix Note 10, because मेरे लिए यही मैटर करता है। That's is all about. अभी के टाइम में फिलहाल because इसमें पहली बात तो डिस्प्ले मेरे लिए मैटर करता है, then second बात इसमें परफॉर्मेंस है, लेकिन दोनों के कंपेयर में कम परफॉर्मेंस है एंड uh, गेमिंग के लिए ये अच्छा स्मार्टफोन है, गेमिंग आपको ये इसमें बेटर मिल जाएगा, दैट्स इट। और लैग्स, लेटेंसी और स्पेशली हीटिंग का जो प्रॉब्लम है वो Infinix Note 10 में कम है as compare to this both smartphone. अगर इसमें प्रोसेसर ज़्यादा है तो इसमें हीटिंग भी ज़्यादा है। देन इसके बाद जो सेकेंड नंबर हीटिंग पे आता है वो ये आता है, एंड देन उसके बाद ये इसमें हीटिंग थोड़ा कम होता है, ये मैंने एक्सपीरियंस किया है, that's it. So that's is all about. अगर आप पे कुछ क्वेश्चन है, कुछ क्वेरीज है, then you guys can ask me in comment section down below, और else you can directly contact me on my Instagram account, link in description down below. I hope you like this comparison topic. Thank you.